So, hey everyone, welcome back to another very important video session from your own channel or own classes. My name is Vipen Kumar Sharma and in this video I am going to teach you guys a very very special, a very very specific extra agency RT topic. It means that this is going to be a topic which is not present in NCRT और आप में से हो सकता है कुछ students ने इसका नाम भी पहली बार सुना हो. आज हम एपिस्टैस को पढ़ने वाले हैं और एपिस्टैस भी दो अलग अलग तरीके की हो सकती हैं जो कि है रिस्टैस और डॉ्मिनेंट अपिस्टैस तो आज हम दॉ्मिनेंट अपिस्टैस को टार्गेट करेंगे और इससे अगली वीडियो में हम आपको रिस्टैस के बारे में बता दूदाूगा. तो काफी सारे ऐसे फेनोमेना होते हैं जो आपके normal dihybrid cross के ratio को obey नहीं करते यानि आपका normal dihybrid cross आपके mendels आपने कराया था वहाँ पर ratio आया था 9 ratio 3 ratio 3 ratio 1 but sometimes this ratio is not obeyed so कौन-कौन से ऐसे interactions है जिनकी वज़े से ratio आपका disrupt हो जाता है वो सब हम लोग जो है आपके allylic interaction में पढ़ने की कोशिश करते हैं non allylic interaction में पढ़ने की कोशिश करते हैं so आज हम dominant tapestasis को detail में समझेंगे so अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel join नहीं किया है तो please कर लीजे और हमारा एक backup channel है जिसका नाम है ozone classes 2.0 उस channel को subscribe कर लीजे दोनों का link आपको description में मिल जाएगा if you are on instagram then you can follow me up on my instagram handle that is weapon sharma biology और अगर आप an academy पर मुझसे live पढ़ना चाते हैं तो आप मेरा code use कर सकते हैं weapon इस code को use करने पर आपको maximum possible discount मिलेगा और आप directly मेरे mentorship batch में भी enroll हो जाएगे जिसके बाद जो है you know हम लोग बहुत बैतर तरीके से तैयारी कर सकते है so यह price list है an academy की इसमें आपको discount मिल जाएगा तो इस side में आपका non-discounted price है and दूसरी side में आपका discounted price है weapon code को use करने के बाद चलो यार तो इस तरीके के handwritten notes मैंने बनाने की कोशिश की थी अपने slides पर ही तो please make sure कि मैंने जो tablet पर notes बनाये है यह आपको पसंद आते हैं नहीं यह मुझे आप comment में ज़रूर बताएं जिसे कि हम लोग इन पर और जादा बहतर तरीके से काम कर सके हैं right चलो आगे बढ़ते हैं epistasis epi का मतलब उपर right यानि किसी एक you know component के उपर किसी दूसरे का प्रकोब होना इसे हम जो है epistasis बोल सकते हैं तो यहाँ पर क्या होगा a gene mask the action of another non-allelic gene alleles क्या होते हैं पहले आपको यह जानना पड़ेगा इसके लिए alleles क्या होते हैं एक ही gene के दो contrasting form एक ही gene के दो contrasting या opposite forms को आप लोग alleles बोलते हो समझ लो एक gene है आपका height का right सो उसमें से एक जो alleles है वो आपका tallness का हो सकता है और दूसरा alleles जो है आपका darkness का हो सकता है लेकिन यहाँ पर जो है आपका non-allelic gene यानि एक ऐसा particular gene जो alleles में आता ही नहीं है उसकी activity को mask कर लेगा आपका एक और gene तो जो gene किसी और की activity को control करेगा mask करेगा वो epistatic हो जाएगा epi मतलब उपर तो यह उससे उपर है यह उससे dominant है और दूसरा वाला जो surprise हो जाएगा जिसकी activity surprise हो जाएगी से आप बोल दोगे hypostatic हाइपो मतलब कम so epistatic means एक ऐसा particular gene जो dominant है and hypostatic means एक ऐसा non-allelic gene जो surprise हो गया है so इसका सबसे prime जो example हम लोगों को देखने को मिलता है वो है summer squash और cooker beta pepo so cooker beta pepo में आपको तीन अलग अलग तरीके के fruit colors देखने को मिलते हैं जो कि मैंने यहाँ पर marker से mention के हुए है पहला fruit color होता है आपका white जो कि yellow से dominant होता है और yellow आपका green से dominant होता है तो यहाँ पर क्या हुआ white आपका super dominant है यह सबसे जादा dominant है यानि अगर white का एक भी dominant gene या allele present है वहें पर कहानी खतम हो जाती है वहाँ पर आपका fruit white हो जाएगा जहाँ पर white नहीं है वहाँ पर yellow का opportunity मिलती है यह second priority पर है और जहाँ पर white और yellow दोनों ही नहीं है वहाँ पर बिचारा आपका ले देकर 16 में से एक आपका green जो है तयार हो सकता है अब इसको आपको बहुत detail में समझना है that is a thumb rule यह आपका एक thumb rule है कि अगर आपका एक भी white present है dominant level पे तो वह आपके पूरे के पूरे fruit color को white में convert कर देगा क्यों? क्योंकि white यहाँ पर epistatic है यह बाकि सब non-allelic genes के activity को mask कर देगा यानि समझ लो आपका capital W capital W है तो आपका white तो होगा इसके साथ समझ लो capital Y, capital Y है yellow के लिए तो आपका yellow भी यहाँ पर pure dominant है और यह भी लेकिन आपका color कैसा होगा white क्योंकि white is more dominant as compared to that of yellow तो यहाँ पर दोनो dominant case में present है और दोनों के दोनों आपको homozygous dominant है लेकिन तब भी आपका fruit color कैसा बनेगा white समझ लो आपका जो white है वो heterozygous condition में dominant है और yellow आपका पूरा homozygous condition में dominant है तब भी आपका क्योंकि single W present है अगर capital यह सबका पिताजी है overall आपका क्या होगा यहाँ पर इसी की activity जो है show करी जाएगी फिर समझ लो आपका capital W, small w है और यहाँ पर capital Y, small y है एक capital W आते ही यह सबका पिताजी है तो white हो जाएगा पूरा का पूरा fruit और यह अगर capital W, small w है और यह small y, small y है तो तो कुछ देखना ही नहीं है तो तो इसमें dominant आपकी किस की होगी white की यानि अगर single W भी होता है तो भी आपके पूरे के पूरे fruit color को white बना ले जाएगा यह आपका है epistatic gene तो आप सर येलो किन किन केस में बनेगा येलो in case में बनेगा जब आपका white जो है dominant हो ही न यानि आपका small w, small w हो और capital Y, capital Y हो तो यहाँ पर white जो है आपका recessive और y जो है ये है आपका ये dominant तो overall क्या होगा यहाँ पर yellow express करेगा और white नहीं जब white express नहीं करेगा और yellow express करेगा तब जाके आपको yellow देखने को मिलेगा second case क्या है small w, small w, capital Y, small y यहाँ पर भी ये expressive है और ये आपका recessive है तो यहाँ पर भी का yellow बन जाएगा अब आप बोलोगे sir green कब बनेगा green कब बनेगा जब दोनों white और yellow दोनों ही नहीं बनेगे यहाँ पर white recessive, yellow recessive इस case में दोनों ही नहीं है तब जाके आपको green को मौका मिलेगा ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखने है तो आप इसका चार्ट बना कर देख लेते हैं समय लोगे आपके parental generation है पेरेंट्स हैं आपके capital w, capital w, capital y, capital y, small w, small w, small y, small y यानि टेकनिकली यह कैसा हुआ, यह हो गया आपका white क्योंकि एक capital w है इसमें आपका white भी recessive है और yellow भी recessive है तो यहाँ पर यहाँ आपका green हो जाएगा टेकनिकली जब इसके gamit बनेंगे तो एक w यहाँ से आएगा, एक y यहाँ से यह आपका gamit बना यह आपके gamit बन जाएगे यहाँ से आपका small w, small y आ जाएगा, यह आपका gamit बना यहाँ से अब इन दोनों में जब मेटिंग होगी यह दोनों gamit जब combine करेंगे तो capital w small w capital y small y कैसा होगा यह आपका white ही होगा क्योंकि single आपका यहाँ पर white जो है capital w present है ओके so this is the case यह आपको यहाँ पर note करना था यह आपको यहाँ पर ठीक से जानना था आप देखो कि यहाँ पर जो है आपके इनके gamit क्या बनेंगे इनके gamit जो बनेंगे उनको एक बाद ठीक से note कर लो इनके gamit क्या बनेंगे आपका capital w सबसे पहले capital y के साथ फिर capital w small y के साथ ओके फिर small w capital y के साथ और small w small y के साथ similarly यहाँ पर भी ऐसे ही बनेंगे आपके capital W, capital Y capital W, small y small w, capital Y small w, small y अब इसको हम लोग जो है ठीक से solve करके देख लेते हैं कि हमारा answer क्या आना चाहिए तो यहाँ पर आगे आपका capital W, capital W capital Y, capital Y तो एक बार capital W आते हैं यह कैसा हो गया आपका यह हो गया आपका white right, तो यहाँ पर क्या हुआ capital W, capital W, capital Y, small y यह भी आपका white हो गया, capital W इसमें है capital W, small w white हो जाएगा automatically capital W, small w white हो जाएगा automatically, इसमें कोई दोराय है ही नहीं, capital W, capital W, white हो जाएगा capital W, capital W, white हो जाएगा और Capital W, Small W, ये भी आपका white हो जाएगा, आप आया देखो, Capital W, Small W, ये भी white है, आप आया Small W, Small W, ये भी आपका white है, आप आया Small W, Small W, तो यहाँ पर Small W, Small W है, और Capital Y, Capital Y है, तो ये कैसा हो गया, ये आपका yellow हो गया है, यहाँ पर क्या है, Small W, Small W, Capital Y, Small Y, ये भी आपका yellow हो गया, क्योंकि white express नहीं कर रहा capital y यहाँ पर है small w capital w तो यह आपका white हो गया capital w small w यह भी आपका white हो गया small w small w capital y small y तो यह आपका yellow हो गया और यहाँ पर आपका small w small w small w तो यह आपका green हो गया अब आप overall अगर आपना prediction निकालना चाहो तो आप असानी से निकाल सकते हो यलो आपके कितने है ये वाला यलो है ये वाला यलो है और ये वाला यलो है राइट ग्रीन आपके कितने है ग्रीन आपका एक ही है यहाँ पर अगर आप देखोगे बेसिकली तो ये वाला सिर्फ आपका ग्रीन है यानि एक आपको ग्रीन फ्रूट कलर देखने था या नहीं क्या हमारी prediction सही थी या नहीं तो यहाँ पर क्या लिखा वा था 12 white 3 yellow और 1 green और आगे जाके क्या मिला 12 white ये वाले 3 yellow और 1 green सही मिल गया ना 12 ratio 3 ratio 1 आपका इसलिए dominant epistasis का ratio है अब आपको याद क्या क्या करना है सर मुझे इसमें याद क्या क्या करना है पहली बात आपको ये याद रखनी है कि dominant epistasis का सबसे important example है कुकुर बिटा पैपो जिसे आप समर्ज क्याश कहते हैं यहाँ पर 3 different type of fruit colors होते हैं जिसमें आपका white सबसे ज़्यादा dominant होता है फिर आता है आपका yellow और फिर आता है आपका green ये आपको याद करना है और आपको याद करना है इनका ratio that is 12 ratio 3 ratio 1 ओके सो आपकी जितने भी interaction है उनके ratio अलग अलग होते हैं monohybride और dihybride का तो आपको पता ही है incomplete dominance का आपको पता है जो कि हम लोग कर चुके हैं the chapter बचे हुए जो हैं उनके मैं आपको पहले you know individually करवा दूँगा अच्छे से इनका cross बता के और बाद मैं मैं एक combinator video बता दूँगा जिसमें सारे के सारे आपके ratios एक ही वीडियो में और lots of love thank you so much for supporting me so well और मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में बहुत जल्दी दूसरी वीडियो लेकर आऊँगा because यह topic मुझे आज ही complete कराना है so I am making sure कि इसके जस्त बाद मैं आपको recessive epistasis भी करवा दूँ right thank you so much